जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel BSc AIM WITH SHIVAM में, और मैं शिवम दुबे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, BA BSc BCom 1st year 2nd semester के बच्चों के लिए first aid and health यानी कि प्राथमिक चिकित्सा और स्वास्थ्य को मात्र इस क्लास में हम कंप्लीट कर देंगे। ये महामैराथन वीडियो रहेगी, इसके बाद कोई दूसरी वीडियो हम आपको नहीं देंगे। दोस्तों, आप सबकी बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि सर आपने इस बार 2nd सेमेस्टर की क्लासेस नहीं करवाई हैं। दोस्तों, जितनी पुरानी क्लासेस दी हैं आप सारी क्लास को देखें, सारी क्लासेस में एक बेहतरीन और एक दमदार कंटेंट है। दोस्तों, आज की इस क्लास को हमने आपके एग्ज़ाम को ध्यान में रख करके डिज़ाइन किया है और सारी चीज़ों को बारीकी से समझा है। पूरे यूट्यूब पर जब सबसे बेस्ट कंटेंट देने का दावा करता हूं तो कंटेंट से समझौता तो मैं कतई नहीं करूंगा। दोस्तों, सारी चीज़ों को मेहनत करने के बाद और एक रणनीति बनाने के बाद जो है चीज़ों को आपके सामने लेकर के आता हूं। तो बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाएं और इस वीडियो को एंड तक वॉच करें। जब तक वीडियो कंप्लीट वॉच ना कर लें आप उठेंगे नहीं। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि महामैराथन क्लास रहेगी। मात्र इस क्लास में हमें पूरे विषय को कंप्लीट करना है। टाइम कम है तो थोड़ा सा हम फास्ट हम चलेंगे, ठीक है। पहले से ही मैंने आपको बता दिया है, थोड़ा सा फास्ट चलेंगे, लेकिन आप चीज़ों को समझते हुए चलना, कॉपी में लिखते हुए चलना, ताकि बाद में आप रिवीजन कर पाएँ। दोस्तों, 4 यूनिट आपको पढ़नी है प्राथमिक चिकित्सा और स्वास्थ्य में। इन चारों यूनिट का आज तगड़ा रिवीजन करेंगे और एक अच्छे और एक दमदार कंटेंट के साथ, संपूर्ण डिटेल्स के साथ हम mcq क्वेश्चंस को कंप्लीट करने वाले हैं और कुछ चीज़ों को वन लाइनर फॉर्म में भी हम समझेंगे, ठीक है। तो कोई बच्चा परेशान नहीं होगा। सबसे पहले एक बात समझो कि असली में प्राथमिक चिकित्सा है क्या। देखो, प्राथमिक चिकित्सा क्या है, first aid health क्या है। प्राथमिक, प्राथमिक चिकित्सा जो है वो प्रशिक्षित या अप्रशिक्षित व्यक्तियों द्वारा कम से कम साधनों में किया गया सरल उपचार को हम क्या कहते हैं, प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। व्यक्ति प्रशिक्षित हो अथवा ना हो ये चीज़ नहीं देखी जाती है, लेकिन कम से कम साधन जो वहाँ पे उपलब्ध हैं उन्हीं, उन्हीं साधनों में उस, अ, चोटग्रस्त व्यक्ति का जो है हमें उपचार करना होगा। जिस भी, जो पीड़ित व्यक्ति है उसका हमें उपचार वहाँ पे करना होगा। दोस्तों देखो, चोटग्रस्त व्यक्ति को इलाज, जब तक वो इलाज कराने के लिए अस्पताल तक नहीं पहुंच जाता है, उसमें जो कम से कम जो समय लगता है उस, उसकी स्थिति साम्य हमें बनानी पड़ेगी ताकि उसको कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। कभी-कभी तो ये जीवन रक्षक भी सिद्ध होता है। दोस्तों देखो, बात करेंगे नीचे, या लिखा भी हमने कि ये जीवन रक्षक सिद्ध होता है। अब किन-किन, अ, ऐसी समस्याएं आ जाती हैं जिनमें ये जीवन रक्षक सिद्ध होता है, देखो हम आपको बताएं। डंक लगना, बिच्छू का डंक, मधुमक्खी का अगर डंक लग गया है, ज़्यादा व्यक्ति पीड़ित है, तो समय आपको प्राथमिक उसका उपचार करना पड़ेगा जिससे उसकी स्थिति साम बनी रहे, वो नॉर्मल रहे।
ठीक है। और कई बारी तो ऐसा होता है कि आपकी जो वाणी है, आपकी जो बोली है, वो वरदान सिद्ध होती है लोगों के लिए, है ना। किसी को बिच्छू ने कट कर लिया और आप अगर उससे कहेंगे लो अब तो आप बस बचने वाले हैं नहीं, अब तो ख़त्म हो जाएंगे, तो इस तरह से अगर बातें करेंगे तो वो भी कहीं ना कहीं डिप्रेस हो जाएगा और उसका स्ट्रेस बढ़ जाएगा, हो सकता है उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए। तो आपको बातें बहुत अच्छी करनी है कि भाई कुछ नहीं होगा, है ना, आप टेंशन ना लो, हम हैं ना। तो आप इस तरह से अगर कहेंगे उसे तो उसकी वैसी स्थिति थोड़ी बहुत अच्छी हो जाएगी, है ना, आपके बोलने के ढंग से ही। डंक लगना, ये बिच्छू और मधुमक्खी, इन सब के लिए प्राथमिक उपचार की बात होती है। मोच, है ना, स्प्रेंस की अगर हम बात करें तो इसका भी प्राथमिक उपचार किया जाता है। रक्त स्राव का प्राथमिक उपचार होता है। रक्त स्राव का अर्थ हुआ जो आपका खून निकलता है। बात करेंगे नेक्स्ट अचेतन अवस्था। अचेतन अवस्था का जो प्राथमिक उपचार होता है, अचेतन अवस्था से अर्थ है व्यक्ति जो है वो बेहोश हो गया है। सांप काटने पर जो प्राथमिक चिकित्सा दी जाती है, है ना, डूबने, फांसी लगने, गला घुटने तथा बिजली का जो करंट लगने, बिजली का जो झटका लगने, अस्थि भंग, अस्थि भंग का अर्थ होता है जो हड्डी टूटने, इन सब में जो है प्राथमिक चिकित्सा दी जाती है। अब यहाँ से क्वेश्चन का श्रृंखला आपका शुरू हो जाएगा मेरे भाई। देखो, विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस 8 सितंबर को मनाते हैं, आप सबको पता होगा। चलो अब ये याद रखेंगे 8 सितंबर वाला, है ना, विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस कब मनाते हैं, तो आप कहेंगे सर 8 सितंबर पूछा जाता है आपके एग्जाम में। देखो, डंक लगने पर किसी जहरीली जीव द्वारा दंश, जो कहते हैं ना डस लिया उसने, तो डंक लगने वाला स्थान कैसा दिखाई देता है? जब कोई व्यक्ति, जब कोई व्यक्ति इस प्रॉब्लम से, है ना, जूझता है, जब उसे डंक लग जाता है, तब डंक लगने वाला स्थान है सूज जाता है, ठीक है, और लाली, लालीपन उसमें आ जाता है, लाल दिखाई देता है वो। चलो दूसरा, ये थोड़े से वन लाइनर के फॉर्म में रहेंगे, बाकी हम और क्वेश्चन को जो है अच्छे लेवल के साथ समझेंगे। धीरे धीरे क्वेश्चन की, क्वेश्चन का जो लेवल है वो बढ़ेगा, ठीक है। डॉक्टर के आने से पहले रोगी को जो सहायता दी जाती है उसे क्या कहते हैं? बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, बताओ जल्दी क्या कहते हैं? प्राथमिक चिकित्सा या प्राथमिक उपचार कहते हैं, या अस्पताल वाला उपचार कहते हैं, या प्रताड़ना कहते हैं, या सलाह कहते हैं? देखो, अस्पताल जब तक नहीं पहुंच जाता है व्यक्ति, डॉक्टर साहब जब तक नहीं आ जाते हैं, उससे पहले जो सहायता दी जाती है वो प्राथमिक चिकित्सा या फिर प्राथमिक उपचार कहलाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो रहेगा, पागल कुत्ते की लार में क्या होता है? तो आप कहेंगे सर जहर होता है पागल कुत्ते की लार में। नेक्स्ट, डसे स्थान को किस दवा से धोना चाहिए? तो पोटेशियम परमैंगनेट या फिर हम इसे लाल दवा कहते हैं, K M N, K M N O four से जो है उसको धोना चाहिए। चलिए अब बात करेंगे जिस कुत्ते ने किसी व्यक्ति को काटा है उसकी निगरानी कितने दिन तक करनी चाहिए? तो 10 दिन से लेकर के 14 दिनों तक उस कुत्ते की निगरानी करनी पड़ेगी कि वो कुत्ता पागल ना हो जाए, वो कुत्ता मर ना जाए, है ना, उस कुत्ते को प्रॉब्लम ना हो जाए। ये बात सच है, आपने अगर सुना भी होगा कभी। <clears throat> चलिए अगर कोई व्यक्ति बीमार हो जाए तो उसको किस तरह का दूध दिया जाना चाहिए पीने के लिए? तो ये गर्म दूध की बात होती है दोस्तों, गर्म दूध उस व्यक्ति को दिया जाना चाहिए। लाइक कर दो वीडियो को, है ना, अगर अच्छा लग रहा हो, पसंद आ रहा हो तो। देखो, प्राथमिक सहायता, प्राथमिक सहायक किस तरह का होना चाहिए, ये बात भी आपको समझनी पड़ेगी। इसके बाद जो है आपके mcq क्वेश्चन का सिलसिला स्टार्ट होगा। ये बताना इस वजह से आवश्यक है क्योंकि आपको सबसे पहले एक नॉलेज होनी चाहिए कि प्राथमिक चिकित्सा, प्राथमिक उपचार है क्या, इस सब के बारे में आप पहले जान लो। देखो, प्राथमिक सहायक समझदार होना चाहिए, है ना, जुगती होना चाहिए, फुर्तीला होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो आलसी हो कि भाई अब कोई उपचार करना है अब हो जाएगा, है ना, धीरे धीरे, ऐसा नहीं। वो जुगती होना चाहिए, फुर्तीला होना चाहिए, फुर्ती होनी चाहिए उसमें। निर्माण, अथक, स्पष्ट, सेहतमंद, नरम, सच्चा हमदर्द, बड़े दिल वाला और प्राथमिक सहायता के ज्ञान से पूर्ण व्यक्ति होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो हैं उसकी हैं। अगर कोई व्यक्ति बिजली की तार से चिपक जाए तो उस व्यक्ति को कैसे छुड़वाना चाहिए? अगर कोई व्यक्ति ऐसा, ऐसी प्रॉब्लम आ गई है किसी को, बिजली के तार से वो अगर चिपक गया है, तो आप सबको भी पता होगा कि करंट के वो दौर से इस, इस समय गुजर रहा है तो रबड़ के दस्ताने, रबड़ के जूते, सूखी लकड़ी, छड़ी आदि से उस पर प्रहार करें या फिर जो तार हैं उसको अलग कर दें। कोशिश तो ये करें मेन लाइन वहाँ से हटा दें, वो सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। बस ये ना करें कि सीधे जाके उसको हाथ से छुड़ा लें आप, तो आप में भी करंट आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, देखो रोगी के बेहोश होने पर या सांस बंद हो जाने पर क्या करना चाहिए? तो रोगी को बनावटी सांस जो है वो देनी चाहिए, ठीक। अब आपका जो है क्वेश्चन का श्रृंखला शुरू हो चुका है। तो चलिए हम बात करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, सीपीआर में क्या शामिल है? तो सीपीआर में क्या शामिल है? केवल बचाव श्वास, केवल छाती का संपीड़न, या फिर तीसरे की बात करेंगे बचाव श्वास और छाती संपीड़न, या फिर रक्त स्राव को रोकना। दोस्तों बात करें अगर सीपीआर की, तो सीपीआर में जो शामिल है वो है सी, बचाव श्वास और छाती संपीड़न, दोनों ही चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। अब सीपीआर चक्कर के लिए यहाँ पे कुछ समझ लो, सीपीआर के प्रत्येक चक्कर के लिए कंप्रेशन जो है छाती संपीड़न 15 और सांस की बात करें अगर तो ये 5 जो है वो देनी चाहिए। सीपीआर का फुल फॉर्म अगर हम समझें तो कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन होता है, है ना। इसको इंग्लिश में भी आप अच्छे से समझ सकते हैं और इसको बनावटी सांस भी हम कहेंगे, जो हम आपसे कह रहे थे अभी। यह इमरजेंसी मेडिकल टेक्निक है जिसके जरिए किसी व्यक्ति की सांस या दिल के रुक जाने पर उसकी जान बचाई जाती है। इसको बनावटी सांस के भी अंतर्गत रखते हैं सीपीआर को, ठीक है। फुल फॉर्म आप याद रखेंगे। बात करेंगे प्रश्न नंबर 2 की, कम चेतना वाले पीड़ित पर क्या लागू होता है? कम चेतना वाले पीड़ित पर जो लागू होता है उसकी बात करेंगे। पहला है पीड़ित अभी भी बोलने में सक्षम है, पीड़ित सदमे में है, पीड़ित बोलने और झटकों पर प्रतिक्रिया नहीं करता, पीड़ित अभी भी सतर्क है। तो बात करेंगे पीड़ित जो है अभी भी बोलने में सक्षम है। देखो जब वो कम चेतना हो, ऐसा नहीं कि पूरी तरीके से वो बेहोश है, तो उस समय ये वाली स्थिति उस पर लागू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, क्या आपातकालीन पट्टी का पट्टियों के अंत में गांठ कहाँ लगाते हैं बताओ? जो आपातकालीन पट्टी होती है उसकी पट्टियों के अंत में गांठ कहाँ लगाते हैं? हमेशा पट्टी के ऊपर, घाव के ऊपर, रोग स्वीकृति के अनुसार या स्पष्ट रूप से घाव से दूर। देखो हमेशा पट्टी के ऊपर गांठ ऐसा तो नहीं है कि लगाते ही हैं, घाव के ऊपर अगर गांठ लगा दोगे तो ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा, जलन देगा वो। रोग रोगी स्वीकृति के अनुरूप, रोगी जहाँ गए वहाँ थोड़ी ना लगाएंगे, स्पष्ट रूप से घाव से हम उस गांठ को दूर लगाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस प्रकार की आग में जल बिल्कुल भी नहीं डालना चाहिए? तो भाई साहब तेल से लगी आग में जल ना डालें। एक और बात होती है, बिजली से लगी आग में भी जल नहीं डालना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पर रहेगा, कृत्रिम रेटिनास प्रौद्योगिकी किससे संबंधित है? तो भाई साहब कृत्रिम रेटिनास रेटिना की अगर बात आ जाए तो आंख से ही संबंधित है। ठीक है, आजकल आई फ्लू बहुत ज़्यादा फैल रहा है, मोबाइल वगैरह कम चलाएं, है ना। रील्स वील्स तो नहीं देखते आप लोग? बताओ जल्दी कमेंट सेक्शन में बता दो, आज सबका पता चल जाए। छः नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, वॉर्म डोनर ऑर्गन परफ्यूजन तकनीक किस शरीर के अंग से संबंधित है? तो वॉर्म डोनर ऑर्गन परफ्यूजन की अगर बात आए तो ये फेफड़ों से संबंधित है। ठीक है, एम हेल्थ का की अगर फुल फॉर्म की बात करें तो मोबाइल हेल्थ केयर डिवाइस इसको हम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, सामान्य नाड़ी की गति प्रति मिनट कितनी होनी चाहिए? तो सामान्य नाड़ी की गति की अगर हम बात करें तो बहत्तर से अस्सी बार जो है होनी चाहिए। दोस्तों अगर हम फैक्ट की बात करें तो सामान्य और स्वस्थ व्यक्ति का जो तापमान है वो 98.4 डिग्री होता है। सामान्य श्वास की अगर हम गति की बात करें तो 15 से 20 प्रति मिनट जो है वो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, प्राथमिक चिकित्सा का उद्देश्य कौन सा नहीं है? घायलों को दर्द से राहत देना ये तो उद्देश्य है, हालत में सुधार ये भी उद्देश्य है, अस्थायी उपचार ये और ये स्थायी राहत। बताओ स्थायी राहत जो है ये उद्देश्य नहीं है, स्थायी राहत उसे नहीं होगी, अस्थायी उपचार उसका हो जाएगा तुरंत तो उसको आराम लग सकता है, बाद में फिर क्या है उसको अस्पताल में दिखाना पड़ेगा मेरे भाई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे आपके स्क्रीन पर रहेगा, निम्न में किसका उपयोग करके नवजात परिपक्वता रेटिंग की जाती है? तो नवजात परिपक्वता रेटिंग की अगर हम बात करें तो बेलार्ड स्कोर की यहाँ पे बात आती है दोस्तों। बेलार्ड स्कोर के जरिए हम नवजात परिपक्वता रेटिंग हम करते हैं और इसको बेलार्ड परि-, परिपक्वता मूल्यांकन के नाम से भी जाना जाता है। अब यहाँ से क्वेश्चन का सिलसिला शुरू है, अब अच्छे लेवल के क्वेश्चन मिलेंगे और धीरे-धीरे लेवल बढ़ेगा। देखो विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस 8 सितंबर को मनाते हैं, ये बात हम आपको बता चुके हैं। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन की संख्या पे ना जाना। डसे स्थान को किस दवा से धोना चाहिए? तो भाई साहब के एम एन ओ फोर की बात हमने आपको अभी बताई थी, जिसको हम पोटेशियम परमैंगनेट कहते हैं या फिर लाल दवा के नाम से हम इसको जानते हैं। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, इनमें से चोट है, अब आपको बताना है ऐठन, भंग या फिर खरोंच या मोच, ये सब क्या है? तो आप कहेंगे सर ये सब जो है वो चोट की श्रेणी में आते हैं, सभी चोट हैं।
चलिए अब बात करेंगे, देखो दौड़ते समय गिरने से जो चोट लगती है, अगर वह चोट बाहरी हो तो उसे क्या कहेंगे? तो उसको खरोंच की संज्ञा दी जाती है, खरोंच कहते हैं उसे। खरोंच घाव के लक्षण क्या हैं? घाव के आसपास लालिमा या फिर सूजन का हो जाना, त्वचा की सतह पर जलन होना, खून बहना, ये सब जो है खरोंच के या फिर घाव के लक्षण हैं। चलिए, बिजली के झटके से घायल व्यक्ति को उपचार के लिए करना चाहिए क्या? तो जब भी उसकी पल्स ना हो तब क्या करें हम? देखो भाई, उसको सीपीआर दें, अभी बताया था, इसको हम क्या कहते हैं, बनावटी सांस कहते हैं। सीपीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन होता है। अभी बताया भी था आपको, इंग्लिश में भी आप याद रखेंगे। सीपीआर कब देना चाहिए, अब यहाँ पर समझ लो। देखो देखो जब सांस लेने में कठिनाई हो तब सीपीआर दें, हृदय की गति दिल के अवरुद्ध हो जाने पर भी सीपीआर दें, या फिर बिजली के झटकों से घायल होने पर भी सीपीआर दें। आपको चीज़ें इतनी बार करा दी जाएंगी, उस तरह से करा दी जाएंगी कि आपके माइंड में सेट हो जाएंगी। सब्सक्राइब जरूर करें अपने परिवार BSC AIM WITH SHIVAM को, जो बात करता है राष्ट्र हित में, देश हित में, आपके हित की, आपकी शिक्षा की। चलिए, first aid प्राथमिक चिकित्सा का नियम जो है वो क्या है? तो प्राथमिक चिकित्सा का नियम तीन सूत्री है। क्या है भाई? तीन सूत्री नियम है। अब आप कहेंगे सर तीन सूत्री नियम क्या है? देखो, इसके तीन घटक या फिर तीन सूत्र कहे जाते हैं। पहला घटक है एयरवे, दूसरा ब्रीदिंग, तीसरा सर्कुलेशन कंप्रेशन। देखो कैसा, पहला घटक जो एयरवे है उसका है, उसका अर्थ होता है श्वसन मार्ग। दूसरा घटक ब्रीदिंग यानी कि श्वसन, तीसरा है सर्कुलेशन कंप्रेशन यानी कि परिसंचरण, जो खून का रक्त का संचरण होता है वो चीज़। पांच नंबर का प्रश्न, एक चोट जो गर्मी, रासायनिक कारकों या विकिरण के परिणाम स्वरूप होती है उसको हम जलन कहते हैं। आप कहते हैं ना जलन पड़ रही है, तो ये जलन हो सकता है आपको स्वेटिंग की वजह से, इन सब चीज़ों की वजह से होती है। शेयर कर दें क्लास को अगर अच्छा लग रहा हो, हेल्पफुल लग रहा हो तो दोस्तों तक पहुंचा दें, वो भी बेचारे परेशान हो रहे होंगे, है ना। और आप अगर किसी की मदद करेंगे तो भगवान जो है आपकी भी मदद करेंगे। छः नंबर का प्रश्न, इनमें से कौन पट्टी के प्रकार हैं? तो पट्टी के प्रकार की अगर बात करें तो तात्कालिक पट्टी, जालीदार कपड़े की पट्टी, गौज पट्टी जिसे हम कहते हैं, और बनी बनाई असन असंजनशील पट्टी, तो इस ये सब जो है पट्टी के ही प्रकार में गिने जाते हैं। पट्टी क्या है आप समझ लो। पट्टी एक सुरक्षात्मक आवरण है जिसे घाव पर इसलिए लगाया जाता है, किन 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 लिए लगाया जाता है? एक तो संक्रमण से बचने के लिए लगाते हैं, दूसरा घाव अवशोषित करने के लिए लगाते हैं, तीसरा रक्त स्राव को नियंत्रित करने के लिए लगाते हैं, चौथा है दर्द कम करने के लिए भी हम लगाते हैं।
एक कुशल पट्टी रोगाणुओं से मुक्त होनी चाहिए। एक कुशल पट्टी जो है वो कैसी होनी चाहिए? तो आप कहेंगे सर रोगाणुओं से मुक्त होनी चाहिए। बात करेंगे सात नंबर के प्रश्न की, जलन पड़ रहे स्थान पर क्या करें? तो उस स्थान को पानी से धोएं, ये सबसे बढ़िया है। स्प्रे करें इस स्थान पर बिल्कुल नहीं करना है। एंटीसेप्टिक क्रीम बिल्कुल ना लगाएं, कोई विशेष मरहम बिल्कुल ना लगाएं, कुछ आपको लगाना नहीं है वहाँ पे जहाँ आपको जलन पड़ रही है आपकी त्वचा में, वहाँ पे आप सीधा सीधा बढ़िया अच्छे पानी से धो लें, ठीक है, यही बढ़िया उपचार है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करेंगे, फर्स्ट एड बॉक्स जो होता है आपका प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स, उसमें क्या होना चाहिए? तो इसमें दर्द निवारक दवाएं होनी चाहिए, हाथ धोने का साबुन होना चाहिए, या दोनों होने चाहिए? तो बिल्कुल दर्द निवारक दवाएं भी होनी चाहिए, है ना, पट्टी वगैरह भी रख सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं सारी चीज़ें क्या-क्या उसमें होनी चाहिए। देखो फर्स्ट एड बॉक्स में दर्द निवारक दवाएं, हाथ धोने का साबुन, पॉकेट मास्क, प्लास्टिक की चिमटी, एंटीसेप्टिक वाइप्स, पट्टी, थर्मामीटर, बैंडेज, दस्ताने, ये सब चीज़ें जो है वो फर्स्ट एड बॉक्स में होनी चाहिए। नौ नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा, सामान्य नाड़ी की गति जो है वो कितनी होती है? तो आप कहेंगे सर प्रति मिनट बहत्तर से अस्सी बार, वैसे प्रत्येक पंद्रह मिनट में गिना जाना चाहिए, है ना। अभी तक अगर लाइक नहीं किया है वीडियो को तो बिल्कुल लाइक जरूर कर दो। अब प्राथमिक चिकित्सा के जो सिद्धांत हैं वो कौन-कौन से हैं उसको हम जरा सा उस पर नज़र डालते हैं। घायल व्यक्ति की हालत बदतर बनाए बिना जल्द से जल्द एक्सीडेंट के बाद प्राथमिक चिकित्सा देना, यह है। दूसरे की बात करेंगे, केवल आवश्यक प्राथमिक चिकित्सा ही देना, ऐसा नहीं कि जरूरत से ज़्यादा आप प्राथमिक चिकित्सा दे, चिकित्सा दे रहे हैं। रक्त स्राव को तुरंत ठीक करना, श्वसन और परिसंचरण को सही करना, व्यक्ति को सदमा लगने से बचाना, और अगर वह पहले से ही सदमे में है तो उसका फिर इलाज करना। तो ये सब जो है बिंदु हैं, तत्व हैं। देखो दो से चार फैक्ट और देखेंगे हम यहाँ पे। फ्रैक्चर या फिर जोड़ हिलने की स्थिति में प्रभावित क्षेत्र को हिलने डुलने ना देना, आसान प्रक्रियाओं और दबाव से दर्द को ठीक करना। एक और बचा है, घायल व्यक्ति को जल्द से जल्द ठीक होने का आश्वासन देना और उसका हौसला बढ़ाना। ऐसा नहीं कि उसको आप बोलें कि नहीं भाई अब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई, अब नहीं हो पाओगे सही, है ना। आपको आश्वासन देना होगा, उसका मनोबल टूटने ना दें, मनोबल बढ़ाएं उसका। दस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, सामान्य श्वास की गति कितनी होती है? पंद्रह से बीस प्रति मिनट होती है, याद रखेंगे। ग्यारह नंबर का प्रश्न, सामान्य व स्वास्थ्य व्यक्ति के शरीर का जो तापमान है वो कितना होना चाहिए? तो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए। इसको हम 37 डिग्री सेंटीग्रेड भी कहते हैं। प्राथमिक चिकित्सा का उद्देश्य कौन सा नहीं है? तो भाई साहब स्थायी राहत जो है प्राथमिक चिकित्सा का उद्देश्य नहीं है। घायलों को दर्द से राहत देना है, हालत में सुधार करना है, और ये अस्थायी उपचार तो वैसे भी है। चलो, किसका उपयोग करके नवजात की परिपक्वता की रेटिंग की जाती है? तो बैलार्ड स्कोर की आविष्कारक John doctor Jean L Ballard हो जाएंगे, है ना। अभी तक अगर शेयर नहीं किया है क्लास को तो शेयर कर दो यार।
बनावटी सांस को दो विधियों द्वारा <clears throat> दिया जाता है। कौन कौन सी दो विधि हैं? तो एक तो सैपर विधि, दूसरी हॉलगर नेल्सन विधि। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहेगा। प्राथमिक सहायक व्यक्ति कैसा होना चाहिए? तो भाई मीठे स्वभाव का होना चाहिए, खु-, खुले दिल वाला होना चाहिए, जिम्मेदार होना चाहिए, सच्चा हमदर्द होना चाहिए, है ना, और दयावान होना चाहिए। ठीक है, चलिए, आलसी ना हो, है ना, जोशीला फुर्तीला व्यक्ति होना चाहिए। पंद्रह नंबर का प्रश्न, प्राथमिक सहायक व्यक्ति है तो पढ़ा लिखा होना चाहिए क्या उसे, अनपढ़ या फिर कोई भी चलेगा, कोई विशेष जाति का चलेगा? देखो ऐसा नहीं है, कोई भी व्यक्ति हो, पढ़ा लिखा हो या ना हो, जो समय है वो उस समय जीवन रक्षक बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा। दोस्तों आप सारी चीज़ों को बहुत अच्छे और एक बेहतरीन अंदाज में कंप्लीट कर रहे हैं। आप मान के चलना ये वही क्वेश्चन है जो सीधे सीधे आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे वहाँ पे, ठीक है। और आप जब एग्जाम दे करके आएंगे ना तो आप मुस्कुराते हुए बाहर आएंगे, बिल्कुल टेंशन ना लें और सारी चीज़ों को लिखते हुए चलें और माइंड में सेट करते हुए चलें, क्योंकि देखो टाइम बहुत कम है यार, है ना। तेजाब से जले को कौन सी चीज़ से धोना चाहिए? तो सादे पानी या फिर खारे घोल से उसको धोना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, एम हेल्थ की मोबाइल हेल्थ केयर डिवाइस, अभी मैंने आपको बताया भी था। अठारह नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा। कृत्रिम रेटिनास प्रौद्योगिकी किससे संबंधित है? तो कृत्रिम रेटिनास प्रौद्योगिकी की बात करें तो ये आंख से संबंधित हो जाएगा दोस्त। उन्नीस नंबर का प्रश्न, बार्म डोनर ऑर्गन परफ्यूजन तकनीक शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है? तो अभी बताया भी था, फेफड़ों से संबंधित है। ठीक है, किससे संबंधित है? फेफड़ों से। सीपीआर क्या है भाई? तो केवल बचाव श्वास है, केवल छाती संपीड़न है, बचाव श्वास और छाती संपीड़न है, या फिर रक्तस्राव को रोकना है। तो बात करेंगे सीपीआर की, तो सीपीआर जो है बचाव श्वास और छाती संपीड़न दोनों ही है। बचाव श्वास पाँच और छाती संपीड़न कितनी? पंद्रह, हमने आपको बताया भी था। इक्कीस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, बॉन्ड या फिर जिन्हें हम कट्स कहते हैं, जख्म कहते हैं, चार किस्में कौन सी होती हैं जख्म की? तो देखो चार किस्मों की अगर बात करें तो ये हैं आपके सामने कटे हुए जख्म, बहने वाले जख्म, खिले हुए जख्म या फिर नील गुड़ी जो जख्म है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल चलती मशीन पर कभी क्या नहीं डालना चाहिए? तो भाई साहब चलती मशीन पर ब्रश वगैरह ना डालें, अपनी सेफ्टी बहुत ज़रूरी है, है ना, सेफ्टी रखें। तेईस नंबर का प्रश्न, किस औजार को कभी भी कटिंग औजार के साथ मिलाकर नहीं रखना चाहिए? तो जो मापी औजार हैं उनको कभी कटिंग औजार के साथ मिलाकर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि जल्दबाजी में आप अगर उठाते हैं हो सकता है आपको ही कट लग जाए। तो चौबीस नंबर का प्रश्न रहेगा, जिस घाव में बहुत अधिक खून बह रहा है तो उस पर क्या लगाना चाहिए? तो उस पर दबाव देना चाहिए, है ना। जैसे आपको हाथ में कट लग गया है, खून निकल रहा है, तो वहाँ पे दाब लें थोड़ा सा उसे उंगली को। <clears throat> चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। पच्चीस नंबर का प्रश्न है, किस प्रकार की आग पर कभी पानी बिल्कुल भी ना डालें? तो एक तो तेल से लगी आग पर, दूसरे बिजली से लगी आग पर कभी भी पानी आपको नहीं डालना नहीं डालना चाहिए। छब्बीस नंबर का प्रश्न, श्रेणी ए की आग की श्रृंखला में ईंधन के रूप में किसके द्वारा जो है वो आग लगती है? तो या फिर लकड़ी में या कागज़ में, कपड़े के द्वारा, इन सब में आग लगती है। आप सर्दियों में भी देखते होंगे जब आग ना लगे तो आप क्या करते हैं, फिर इन सभी चीज़ों का यूज़ करते होंगे ना आप। सत्ताईस नंबर का प्रश्न, श्रेणी बी में आग की श्रृंखला में ईंधन के रूप में किसके द्वारा आग लगती है? तो तेल के द्वारा जो है वो आग लगाई जाती है श्रेणी बी में। और श्रेणी ए की चीज़ें लकड़ी, कागज़, कपड़े मैंने आपको बता दी है। श्रेणी डी और जान लो, श्रेणी डी में बिजली द्वारा जो है वो आग लगती है। उनतीस नंबर का प्रश्न, बिजली द्वारा पकड़े गए व्यक्ति को छुड़वाने के लिए सबसे पहले क्या करें? तो सबसे पहले भैया मेन स्विच को बंद कर देना चाहिए, है ना। मेन स्विच को बंद कर दें, फिर उसको लकड़ी से या फिर रबड़ की जो चीज़ें हैं उनसे जो सूखी हो, है ना, उन सबसे उसका, उसको क्या करें, वहाँ से छुड़वाने का प्रयास करें। ऐसा नहीं कि आप खुद ही उससे जाके छुड़वाने उसे लग जाएं। तीस नंबर का प्रश्न, प्राथमिक चिकित्सक को किसका पूरा ज्ञान होना चाहिए? तो अपने कर्तव्यों का जो है वो उसे ज्ञान होना चाहिए, है ना। खुले दिल वाला हो, है ना, हमने अभी आपको बताया था, आलसी ना हो, समझदार हो, दयावान हो। अस्पतालों में लाइट बल्ब्स तकनीक किस रूप में इस्तेमाल की जाती है? तो कीटाणु और जीवाणुओं को मारने में जो है अस्पताल में लाइट बल्ब्स तकनीक का इस्तेमाल करते हैं। बत्तीस नंबर का प्रश्न, मेलेनोमा बायोप्सी तकनीक पर कटिंग बैंक का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में किया जाता है? तो त्वचा रोग में जो है इसका उपचार हम करते हैं। तैंतीस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा। आपने बहुत और एक अच्छे कंटेंट के साथ जो है चीज़ों को समझा है। अभी तक आपने जितने क्वेश्चन को कंप्लीट किया है, है ना, उम्मीद करूंगा कि आपने लिख लिए होंगे सारे। तैंतीस नंबर का प्रश्न है, स्वास्थ्य से संबंधित थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक के लिए निम्न में कौन सा जो है वो आवेदन है? तो हम बात करेंगे प्रिंटिंग स्क्रीन की बात हो, टूटे दिल की जो मरम्मत करना हो, या फिर रक्त वाहिकाओं और हृदय में ऊतकों की बात हो, तो ये सभी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चौंतीस नंबर का प्रश्न अच्छा है, ठीक है। कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? तो आप कहेंगे सर रेबीज़ होता है, ठीक है। अब आप हमें बताओ, आप अगर जानते हो, सब देखो कहीं ना कहीं सब जो बच्चे हैं वो हमारे ग्रामीण इलाके से संबंधित बच्चे हैं, और आप सबको पता होगा कि भाई साहब अगर जैसे कुत्ते ने किसी को कट कर लिया तो उस समय आपको क्या प्राथमिक चिकित्सा देनी चाहिए, क्या प्राथमिक उपचार उस समय का होना चाहिए, आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। पैंतीस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा, इनमें से कौन प्राथमिक चिकित्सा का उद्देश्य है? प्राथमिक चिकित्सा का उद्देश्य क्या है आपको बताना है। जान बचाना है, स्थिति बिगड़ने से बचाना है, ठीक होने में मदद करना है, या फिर ये सभी जो है प्राथमिक चिकित्सा के उद्देश्य हो जाएंगे। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हमने आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे और एक बेहतरीन लेवल के साथ करवा दी हैं। संपूर्ण एक वीडियो में संपूर्ण फोटोग्राफी की भी क्लास आपके लिए हमने उपलब्ध करवा दी है, आप ज़रूर देख लें। मात्र एक वीडियो में संपूर्ण फोटोग्राफी है और 2023 की ही फोटोग्राफी की बात कर रहा हूँ, अभी एक दिन हुआ है ना, मैंने अभी क्लास दी थी आपको, ज़रूर क्लास देख लें, सारी चीज़ों को समझ लें। प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट विजिट कर लें। बाकी और भी अगर क्लासेस देखना चाहते हैं तो ज़रूर देख लें, है ना। टैली की बात करें तो टैली की भी क्लासेस अपने उपलब्ध हैं। एनसीसी की भी संपूर्ण एनसीसी मात्र एक वीडियो में इसकी भी क्लासेस बनी हुई हैं। बाकी आपके और जो आपके मेजर या फिर माइनर सब्जेक्ट है, चाहे फिर मैं बात करूं इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र की, या फिर मैं बात करूं आपकी कार्यालय हिंदी और कंप्यूटर की, है ना, या फिर आपसे बात करें पॉलिटिकल साइंस की, तो आपकी सभी विषयों की क्लासेस बहुत अच्छे और एक बेहतरीन अंदाज में बनाई हैं। मैथमेटिक्स में रैंक ऑफ द मैट्रिक्स कैसे निकालते हैं, सारी चीज़ों को हमने समझाया था, ठीक है। Complete type of the matrix के बारे में डिस्कस किया था। हिस्ट्री की भी क्लासेस अपने परिवार BSC AIM WITH SHIVAM पर उपलब्ध है, जाकर के जरूर देखें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको मिल जाएगी, है ना। बाकी प्लेलिस्ट जरूर विजिट कर लें, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल बना हुआ है, इस पर पीडीएफ वगैरह हम आपको उपलब्ध करवाते हैं। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम शेयर कर देंगे। बाकी और जितने भी क्लासेस हैं सबकी लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ शेयर कर देंगे। किस सब्जेक्ट की क्लास जो है आप देखना चाहते हैं, आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताना। BSC AIM WITH SHIVAM का ही एक और परिवार है सरकारी नौकरी वाला एम विद शिवम। उस पर हम आपको प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराते हैं, जैसे कि यूपी पैट हुआ, UP plus constable, constable CGL या फिर MTS, CHSL, इन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी को एक बेहतर आयाम वहाँ पे दिया जाता है। मैथमेटिक्स की क्लासेस वहाँ पे स्टार्ट हुई हैं, बाकी और भी सब्जेक्ट की क्लासेस लाने की तैयारी है, है ना। 3 से 4 क्लासेस वहाँ पर पड़ी हुई हैं, आप जाकर के देखें। आप बताएं आपको चीज़ें कवर हो रही हैं या समझ आ रही हैं, तो फिर हम उसको आगे रखेंगे। और साथ ही हम आपको बताना चाहेंगे एक बेहतर रणनीति के साथ वहाँ पर चीज़ें हम करवाते हैं। एक क्लास में, मात्र एक क्लास में पूरे टॉपिक को कंप्लीट किया जाता है। उसके बाद आप कहीं से भी क्वेश्चन उठा के देख लेना, आपके निकलेंगे, ठीक है, आपके क्वेश्चंस निकल जाएंगे। तो बिल्कुल ज़रूर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर देंगे। बाकी टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन कर लें दोस्तों, सब्सक्राइब कर लें अगर पहली बार चैनल पर विजिट किए हों तो। बाकी आपकी BA/BSc/BCom में सारी, सारे सेमेस्टर्स की जो है मैराथन क्लास और प्लस विषयों की क्लास देने का जो हमने आपसे वादा किया है उसको ज़रूर निभाएंगे, है ना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। स्वस्थ रहें, मस्त रहें और कमेंट में बता दो ज़रा कि आप किस यूनिवर्सिटी से ये हमारी वीडियो देखते हैं। हर हर महादेव।